Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे class-6 का चैप्टर नंबर 4, राजस्थान मे प्राचीन सभ्यता स्थल। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर आप लोगों के लिए, क्योंकि आपके सिलेबस को यदि देखें तो वहाँ पर भी आपकी राजस्थान में प्राचीन सभ्यता स्थल जो है वो दी हुई है। हालाँकि वहाँ पर केवल आपको 4 सभ्यताएँ ही पढ़नी है, कालीबंगा, आहट, गणेश्वर और बैराट, लेकिन आपको यहाँ पूरी सभ्यताएँ जो है वो पढ़नी ही पड़ेगी, ठीक है। और वो मैं क्यों कह रही हूँ कि जो बच्चा 0 से स्टार्ट होता है और एंड तक जाता है तो सफलता उसको 100% मिलती है, और जो बच्चे यहाँ बहुत ही शिद्दत से इन बुक को पढ़ रहे हैं उनको जॉब मिलेगी, ठीक है। इस चीज को मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आप लोग जो पढ़ रहे हो सभी बच्चे नहीं पढ़ते हैं। वो लोग क्या करते हैं कि कोचिंग में एडमिशन लेते हैं, वहाँ सिलेबस में जो टॉपिक दिया हुआ है बस वही टॉपिक पढ़ते हैं और सोचते हैं कि हमारी जॉब लग जाएगी। ऐसा नहीं होता है। RBSE ने जब डिसाइड किया है सिलेबस तो कुछ सोचकर ही डिसाइड किया है। वहाँ पर बिल्कुल दिखाया गया है कि आपको 12th तक की बुक्स तो आनी ही चाहिए। क्यों आनी चाहिए? क्योंकि इन बुक्स को पढ़ने के बाद आप बच्चों को पढ़ाओगे, तो जब आपको इन बुक्स का ही ज्ञान नहीं होगा तो आप बच्चों को क्या पढ़ाओगे। तो इसीलिए आपको इन चैप्टर्स को पढ़ना बहुत जरूरी है। paper 1 की जीके में तो आपकी केवल 4 सभ्यताएँ ही हैं, लेकिन आप एसएसटी के स्टूडेंट हो, paper 2 भी आपको करना होगा, तो वहां भी आपको ये बुक्स जो है वो बहुत फायदा देंगी। history, geography, polity 12 तक तो करनी ही है, ठीक है। और 6 से 10 तक की RBSE की मैं आप लोगों को करवा चुकी हूँ। दोबारा से क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो उसकी भी चलाऊँगी। जब राजस्थान का ये इतिहास है, हमारा राजस्थान बुक जो है 6 से लेकर 9th तक complete हो जाएगी, ठीक है। 10th की मैंने आप लोगों को करवा दी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो इससे पहले लास्ट वीडियो में से क्वेश्चन का आंसर देना है आपको। मारवाड़ राज्य का इतिहास की रचना किसने की? मारवाड़ राज्य का इतिहास की रचना किसने की? और वाकई में मानिए इन चैप्टर्स को आप पढ़ने के बाद अंत में आपको चीजें इतनी इजी लगने लगेंगी, आपको लगेगा ये तो मुझे आता है, ये भी मुझे आता है, इस तरीके से आप बोलने लगोगे। राजस्थान में प्राचीन सभ्यता स्थल। मानव जब स्वयं के बारे में सोचना छोड़कर दूसरों के बारे में सोचना शुरू करता है तब वह समूह में रहकर कार्य करना प्रारंभ करता है। इसी से सभ्यता की शुरुआत होती है। तो किसी भी सभ्यता की शुरुआत कब होती है? जब मनुष्य खुद के बारे में सोचना छोड़कर और अपने समूह के बारे में सोचना प्रारंभ करता है, समूह के साथ रहकर कार्य करता है, वहीं से सभ्यता की शुरुआत हो जाती है। समय के साथ सभ्यताएँ विकसित होती हैं, किंतु समय परिवर्तन के साथ कुछ सभ्यताएँ नष्ट भी हो जाती हैं, कुछ नया आकार बना लेती हैं। राजस्थान में भी ऐसी कई सभ्यता और संस्कृतियों के स्थल मरुस्थल और अरावली में नदियों के किनारे मिट्टी में दबे पड़े हैं। तो इतना तो हमें पता है कि कोई भी सभ्यता जो है जन्म कहाँ लेती है, जहाँ पानी होता है, जहाँ नदी घाटियाँ होती हैं, ठीक है, और लोग जो हैं वहाँ पर आकर इकट्ठा होकर समूह में रहते हैं, कार्य करते हैं और वहाँ सभ्यता विकसित हो जाती है। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है, कुछ परिवर्तन आते हैं, शायद वहाँ अगर हम बात करें तो भूकंप या फिर बाढ़ आने से, ठीक है, इस तरीके से सभ्यता नष्ट भी हो जाती है और कोई सभ्यताएँ जो हैं वो नया रूप ले लेती हैं। राजस्थान में मानव के प्रारंभिक क्रियाकलाप क्या थे, वे कब से प्रारंभ हुए, इसके लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। तो अगर हम प्रारंभिक क्रियाकलाप की बात करें तो वहाँ लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं है, जैसा कि हम पाषाण काल में देखते हैं। जिस काल का लिखित इतिहास उपलब्ध नहीं होता है उनके बारे में उत्खनन से प्राप्त सामग्री के आधार पर जाना जा सकता है। तो अब लिखित साक्ष्य नहीं है तो क्या करेंगे, खुदाई करेंगे और खुदाई से हमें बहुत सारे सामान वस्तुएँ जो हैं वो मिलेंगी, उनसे हम पता करेंगे कि वहाँ के लोग कैसे जीवन यापन करते रहे होंगे। उत्खनन से प्राप्त हुए प्राचीनतम साक्ष्यों में आवास स्थल, लकड़ी, अनाज, हड्डी, पत्थरों के अस्त्र शस्त्र और उपकरण प्रमुख हैं। चूँकि प्राप्त उपकरणों में पत्थर के उपकरणों की संख्या अधिक है, अतः प्रारंभिक युग को प्रस्तर युग कहा गया। तो क्यों कहा गया उसे पाषाण युग? क्योंकि वहाँ पर अधिकतर उपकरण किसके मिले? पत्थर के मिले। तो जैसा कि हम इंडियन history में भी पढ़ते हैं कि पाषाण काल जहाँ पर पत्थरों के औजार मिले, ठीक है, जीवन जंगली था, कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिले, उत्खनन से प्राप्त हुए, है ना। उसके बाद जो है वो ताम्र पाषाण युग आया, जहाँ पर तांबा और पत्थर के औजार ये बनने लगे। जब हड़प्पा सभ्यता आई, सिंधु घाटी सभ्यता, जिसमें हमारी कालीबंगा सभ्यता जो है राजस्थान की, ये प्रमुख है, जिसे नगरीय सभ्यता भी कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे जैसे परिवर्तन आता गया, लोगों ने अपने आप को तैयार किया और नई सभ्यताओं का जन्म हुआ। तो अभी हम प्रस्तर युग यानी पाषाण युग के बारे में पढ़ रहे हैं। प्रस्तर युग में मानव अपनी आवश्यकता पूर्ति के लिए जानवरों का क्या करता था? शिकार, और जंगलों से कंदमूल एकत्रित कर अपना पेट भरता था। अतः उसने कुल्हाड़ी, गंडासा, छुरा इस तरीके के उपकरण बनाए।
मानचित्र 4.1 को देखकर जानिए कि राजस्थान में प्रस्तर युग के ये उपकरण मुख्यतः बनास, गंभीरी, बेड़च और चंबल नदियों की घाटियों और शैल आश्रयों में बहुतायत में मिले हैं। तो ये तो मैंने आपको बताया कि किसी भी युग की जानकारी हमें ज्यादातर कहाँ मिलती है, नदियों के किनारे। ठीक है, अब नदी है तो वहाँ पानी की व्यवस्था होगी और वहीं लोग रहे होंगे। प्रस्तर युग के बाद ताम्र कांस्य काल आया, इसके बाद लोहे की खोज हुई तो लोह युग आया, इसके अवशेष प्राप्त होते हैं। हम पूर्व में पढ़ चुके हैं कि मानव शिकार से पशुपालन और कृषि कार्य की ओर अग्रसर हुआ। सबसे पहले मानव शिकार के द्वारा अपना जीवन यापन करता था, फिर पशुओं के द्वारा पशु पालकर, फिर खेती करके। पत्थर के स्थान पर उसने धातु के उपकरण बनाने प्रारंभ किए। धातुओं में भी सबसे पहले किसका उपयोग किया? तांबे का। कई बार ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, ठीक है, कि धातुओं में सबसे पहले किसका उपयोग किया गया? तांबे का उपयोग किया गया। राजस्थान में ताम्र सभ्यता के अवशेष हमें कहाँ मिले हैं? कालीबंगा, गणेश्वर और आहड़ आदि क्षेत्रों से प्राप्त हुए हैं। और जिसमें गणेश्वर जो है, जो कि ताम्र सभ्यता की जननी, ताम्र सभ्यता की संस्कृति कहा जाता है, जो कि सबसे प्राचीन है। ठीक है, याद रखना है कि गणेश्वर जो है वह सबसे प्राचीन सभ्यता है, ताम्र सभ्यता की जननी है। तो ये क्या है? कालीबंगा सभ्यता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर राजस्थान सभ्यता के प्राचीन केंद्र, तो कौन-कौन से केंद्र रहे हैं, कहाँ-कहाँ पर रहे हैं, किस जिले में, तो यहाँ मैप के द्वारा यहाँ बताया गया है। तो देखिए हनुमानगढ़ जिले में कालीबंगा और पीलीबंगा सभ्यता जो है यहाँ मिली। कालीबंगा यानी यहाँ पर बंगा यानी कि चूड़ियां, तो यहाँ काले रंग की चूड़ी मिली तो इसका नाम कालीबंगा रखा। पीली चूड़ी मिली तो यहाँ पीलीबंगा सभ्यता। ठीक है, इसके बाद देखिए झुंझुनू, यहाँ पर सुनारी सभ्यता। सीकर, सीकर जिले में जहाँ नीम का थाना के पास में गणेश्वर सभ्यता। बैराट सभ्यता जयपुर जिले में, ठीक है, दर भरतपुर में, रेण टोंक में, नगर यह भी यहीं पर, और नगरी जो है देखिए चित्तौड़गढ़ में, आहड़ सभ्यता जिसे ग्रामीण सभ्यता कहते हैं यह उदयपुर जिले में, गिलून सभ्यता राजसमंद में, बागौर सभ्यता भीलवाड़ा जिले में जहां पशुओं को पालने के सबसे पहले साक्ष्य मिलते हैं। नेक्स्ट तिलवाड़ा जो कहाँ है, बाड़मेर में। तो ये थोड़ा मोटा मोटा आप लोगों को याद रखना है कौन सी सभ्यता जो है वह कहाँ पर स्थित है। ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। चलिए सबसे पहले देखते हैं कालीबंगा सभ्यता, जो कि आप लोगों को पढ़ना बहुत जरूरी है और याद भी रखना है।
राजस्थान में दृषद्वती और सरस्वती नदी की घाटी में पुराविद अमलानंद घोष ने करीब दो दर्जन पुरास्थलों की खोज की। तो देखिए, अमलानंद घोष ने दृषद्वती और सरस्वती नदी इनके पास में दो दर्जन पुरास्थलों की खोज की। इनमें हनुमानगढ़ ज़िले में घग्गर नदी के किनारे स्थित कालीबंगा प्रमुख है। बाद में डॉक्टर बी बी लाल और बी के थापर के निर्देशन में यहाँ खुदाई हुई, ठीक है। अब अमलानंद घोष जो है वो क्या है, खोज करता है, और बी बी लाल और बी के थापर क्या है, उत्खनन। इन्होंने क्या किया, खुदाई की। खुदाई में यहाँ सिंधु सरस्वती सभ्यता काल का एक नगर मिला है। हम पढ़ते हैं कि दुर्ग के साक्ष्य हमें कहाँ से मिलते हैं, कालीबंगा सभ्यता से मिलते हैं राजस्थान में, जिसके मकानों में ईंटों का प्रयोग किया गया था। मकानों में चार पाँच बड़े तथा कुछ छोटे कमरे होते थे। बस्ती के गंदे पानी के निकास के लिए यहाँ लकड़ी और ईंटों की नालियाँ बनी हुई थी। ठीक है, कितनी इंपॉर्टेंट लाइन है कि लकड़ी और ईंटों की नालियाँ ये हमें किस सभ्यता से मिलते हैं, कालीबंगा सभ्यता। यहाँ चबूतरे भी मिले हैं जिन पर अग्निकुंड या वेदिकाएँ बनी हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ चबूतरे मिले हैं जहाँ पर सात अग्निकुंड या वेदिकाएँ भी मिली हैं। संभवतः यह धार्मिक कार्य हेतु प्रयुक्त होते हैं। तो ये मान लेते हैं उनको देखकर कि यहाँ पर धार्मिक कार्य होते होंगे, इसीलिए अग्निकुंड यहाँ बने हुए हैं। दूसरे टीले के उत्खनन में एक दुर्ग के अवशेष मिले हैं। कालीबंगा की नगर योजना सिंधु सरस्वती सभ्यता की नगर योजना के ही समान दिखाई देती है। इस क्षेत्र में नगर की प्राचीर के बाहर जोती हुई कृषि भूमि के साक्ष्य भी मिले हैं। यानी जो प्राचीर होती थी उसके बाहर क्या मिला है, खेती के साक्ष्य मिले हैं। खुदाई में हमें गाय के मुख वाले प्याले, तांबे के बैल, कांस्य के दर्पण, हाथी दांत का कंघा, मिट्टी के बर्तन, कांच की मणियाँ, खिलौने आदि प्राप्त हुए हैं। कालांतर में नदियों का पानी सूखने और मरुस्थल के बढ़ने से यह समृद्ध बस्ती उजड़ गई। ठीक है, अब यहाँ से कितने सारे फैक्ट जो हैं वो निकल कर आते हैं। पूछा जाता है यहाँ पर कालीबंगा सभ्यता जो है वहाँ पर किस प्रकार की नालियाँ जो है वो बनी हुई थी, किसकी बनी हुई थी, लकड़ी और ईंटों की बनी हुई थी। ठीक है, और अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ मिले हैं, कालीबंगा सभ्यता से मिले हैं। एक दुर्ग के अवशेष कहाँ से मिले हैं, कालीबंगा सभ्यता से मिले हैं। इसके अलावा गाय के मुख वाला प्याला, तांबे के बैल, कांस्य का दर्पण, हाथी दांत का कंघा। ठीक है, तो यानी कि वहाँ पर जो है जो महिलाएँ होती होंगी वो साज सज्जा जो है वो करती होंगी। मिट्टी के बर्तन मिले हैं, कांच की मड़ियाँ मिली हैं, खिलौने आदि प्राप्त हुए हैं। कालांतर में नदियों का पानी सूख गया होगा, ठीक है, इस वजह से क्या हुआ, वहाँ जो बस्ती थी वो उजड़ गई होगी, क्योंकि पानी ही समाप्त हो गया तो वहाँ जीवन यापन नहीं हो सकता।
नेक्स्ट देखिए, आघाटपुर या आहड़ सभ्यता। तो ये सभ्यता जो है वो ग्रामीण सभ्यता कहलाई। क्यों कहलाई? उदयपुर के पूर्व में आहड़ यानी बेड़च नदी के किनारे दो टीले दिखाई देते हैं, जिनको स्थानीय लोग धूलकोट कहते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो टीले थे उनको लोग क्या कहते थे? धूलकोट। तो यह धूलकोट सभ्यता भी कहलाई। यह बस्ती पहले ताम्रवती के नाम से जानी जाती थी, क्योंकि हमने देखा था कि राजस्थान में ताम्र सभ्यता के अवशेष जो हैं वो कालीबंगा से भी मिले हैं, गणेश्वर से भी मिले और आहड़ से भी मिले हैं। ठीक है, तो आहड़ को ताम्रवती के नाम से जानी जाती थी। ऐसा प्रतीत होता है कि तांबे के औजारों के निर्माण का केंद्र होने से यह नाम पड़ा होगा। तो देखिए, इंपॉर्टेंट लाइन ये भी है कि कौन सी सभ्यता जहां से औजारों के निर्माण का केंद्र होने के प्रमाण मिलते हैं, तो वो क्या है? आहड़ सभ्यता। दसवीं या ग्यारहवीं शताब्दी में इसे आघाटपुर के नाम से जाना जाने लगा। पहले देखिए इसे धूलकोट सभ्यता कहा गया, उसके बाद ताम्रवती सभ्यता और उसके बाद आघाटपुर सभ्यता कहा गया। तो ये सभी नाम किसके हैं? आहड़ सभ्यता के। यहाँ से प्राप्त मकानों की दीवारें पत्थर मिट्टी से बनी हुई, जिनकी छत बांस और केलू से बनी होती थी। तो क्या पता लगता है कि ये सभ्यता जो है वो नगरीय सभ्यता तो नहीं रही होगी, ये तो ग्रामीण सभ्यता के बारे में पता चल रहा है। बड़े कमरों के बीच में बांस की पर्दी पर मिट्टी चढ़ाकर उसे छोटे-छोटे कमरों में विभाजित किया जाता था। मकानों में चार से छह चूल्हे। तो देखिए ये क्या है, मिट्टी की मूर्ति है। ठीक है, इससे भी पता लगता है कि सभ्यता ग्रामीण रही होगी। उसके बाद देखिए तांबे का पात्र मिला है, तांबे की कुल्हाड़ी मिली है, तांबे का टुकड़ा मिला है, तांबे की छुरी मिली है। तो इससे पता लग रहा है कि ये ताम्रवती नगरी थी। तो चार से छह चूल्हे मिले हैं जो संयुक्त परिवार या सामूहिक भोजन के साक्ष्य हैं। तो इनसे पता लगता है कि यहाँ पर सभी लोग इकट्ठे रहते होंगे, एक बड़ा परिवार होगा जिसे संयुक्त परिवार बोलते हैं। यहाँ उच्च कोटि के चावल उत्पादित होते थे। आहड़ में भट्टी नुमा चूल्हा मिला है। इससे यह माना जाता है कि यहाँ तांबा पिघलाया जाता था, यानी यहाँ फैक्ट्री थी यहाँ पर तांबे की। आहड़वासी बर्तन बनाने की कला में दक्ष थे। यहाँ मिले लाल भूरे मृदभांड हाथ की सफाई तथा अलंकरण की दृष्टि से उत्कृष्ट थे। ठीक है, अभी कई बार पूछा जाता है कि जो आहड़ सभ्यता है वहां से हमें किस प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं, तो यहाँ हमें लाल और भूरे मृदभांड के बर्तन मिले हैं। धूलकोट के उन्नीस सौ इक्यावन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुए उत्खनन में।
तस्तरियाँ, दीपक, धूपदानियाँ, कटोरियाँ, मटके, कलश, चूड़ियाँ, खिलौने, 26 किस्म के मणिये, छह तांबे की मुद्राएँ और तीन मोहर प्राप्त हुई हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि प्राकृतिक प्रकोप से विध्वंस हुई इस सभ्यता के लोग उत्तर पूरब और दक्षिण पूरब की ओर बढ़े तथा गिलूंड व भगवानपुरा जैसे स्थान बसाए। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज जो है वो ध्यान रखनी है। पूछा जाएगा 26 किस्म के मणिये जो है वो कहाँ मिले, छह तांबे की मुद्राएँ कहाँ मिली, तो याद रखना है आहड़ सभ्यता। नेक्स्ट देखिए बालाथल सभ्यता। उदयपुर जिले की वल्लभ नगर तहसील के बालाथल में मिली सभ्यता ताम्रपाषाणकालीन आहड़ संस्कृति से संबंधित है। यहाँ क्या मिला है? 11 कमरों के एक बड़े भवन और दुर्ग जैसे चिन्ह भी प्राप्त हुए हैं। बालाथल में तांबे के चाकू, कुल्हाड़ी, छेनी, बाण जैसे उपकरण तथा कर्णफूल, गले के हार की लटकन आदि आभूषण भी मिले हैं। तो देखिए यहाँ पर 11 कमरों का एक बड़ा भवन तो मिला ही है, दुर्ग भी मिला है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए तांबे का चाकू, कुल्हाड़ी, छेनी, बाण, ठीक है, और गले का हार, कर्णफूल आभूषण भी मिले हैं बालाथल सभ्यता में। यहाँ के निवासियों में मिश्रित अर्थव्यवस्था प्रचलित थी। कृषि, क्योंकि ये क्या करते थे, मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है कि खेती भी करते थे, पशुओं को भी पालते थे और शिकार भी करते थे। बालाथल में लोह काल के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। ठीक है, अब बालाथल सभ्यता यहाँ पर हमें लोहा भी प्राप्त हुआ है। यहाँ लोहा गलाने की भट्टियों के चिन्ह मिले हैं। बैराट के अतिरिक्त बालाथल ही ऐसा स्थान है जहाँ बुना हुआ वस्त्र प्राप्त होता है। अब देखिए ये लाइन जो है वो आपको कहीं नहीं मिलने वाली जो यहाँ पर मिली है कि एक तो बैराट में हमें बुना हुआ वस्त्र मिलता है, इसके अलावा बालाथल एक ऐसा स्थान है जहाँ बुना हुआ वस्त्र मिलता है। ठीक है, और हमने देखा कि तांबे की जो फैक्ट्री है वो हमें कहाँ मिल रही थी, आहड़ सभ्यता में मिल रही थी। वहीं पर बालाथल सभ्यता में क्या मिल रही है, लोहा गलाने की भट्टियों के चिन्ह मिलते हैं। नेक्स्ट है गणेश्वर सभ्यता। ठीक है, कहाँ है? सीकर जिले के नीम का थाना तहसील में गणेश्वर से एक विशिष्ट संस्कृति के अवशेष मिले हैं। इसे ताम्र संचयी संस्कृति कहा जाता है। यह संस्कृति पूर्वी राजस्थान एवं गंगा घाटी के क्षेत्र में पल्लवित हुई। तो हमने अभी मैप देखा था जहां हमने देखा था गणेश्वर सीकर जिले में विकसित हुई, जो कहाँ है, पूर्वी राजस्थान एवं गंगा घाटी का क्षेत्र। गणेश्वर में ताम्र उपकरण बहुत मिले, इसका कारण खेतड़ी ताम्र भंडार की निकटता रही होगी।
तो झुंझुनू में है खेतड़ी, तो यहाँ पास में ही क्या है? सीकर, ठीक है। तो इसका कारण क्या है कि यहाँ पर ताम्र भंडार जो है वो पास में रहे होंगे, इसीलिए गणेश्वर सभ्यता जो है वह क्या कही जाती है? ताम्र संचयी संस्कृति। ताम्र उपकरण में क्या मिला है? बाण मिले, छैनिया, मछली पकड़ने का कांटा, उस तरह के फलक, अंगूठियां आदि मिली हैं। कई बार पूछा गया एग्जाम में कि तांबे से बना हुआ मछली पकड़ने का कांटा किस सभ्यता की देन है? तो वह क्या है? गणेश्वर सभ्यता। ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ से दोहरी पेचदार शिरा वाली ताम्र पिनों को पश्चिमी और मध्य एशिया में निर्यात किया जाता था। गणेश्वर में मिट्टी के दो प्रकार के बर्तन मिले हैं। हड़प्पा पूर्व संस्कृति के हल्के लाल रंग के पतले बर्तन और लाल चिकनी मिट्टी विशिष्ट चित्रकारी वाले मजबूत बर्तन, ठीक है, पतले बर्तन भी मिले हैं और मजबूत बर्तन भी मिले हैं। मजबूत में देखिए इन बर्तनों में मर्तबान कलश, प्याले, तसले, ढक्कन, हांडी ये प्रमुख थे, ठीक है। तो गणेश्वर में मिट्टी के दो प्रकार के बर्तन मिले हैं। किसके मिले हैं? मिट्टी के, ठीक है, एक तो पतले बर्तन और एक मजबूत बर्तन। ये देखिए गणेश्वर सभ्यता में ये प्राचीन जो है वो मोहर मिली है, तो इसे यहाँ पर दिखाया गया है। आहड़ एवं गणेश्वर सभ्यताएं ताम्र पाषाण काल की थी, ठीक है, और एक कालीबंगा सभ्यता जो है वह भी ताम्र पाषाण काल की थी, किंतु इनके ऊपरी स्तर पर लोह युग के अवशेष भी प्राप्त होते हैं। लोहकालीन इतिहास को जानने के लिए बैराठ, सांभर, बागोर, रेण आदि सभ्यता स्थलों के विवरण उल्लेखनीय हैं। ये देखिए बैराट के बारे में हम पढ़ेंगे अभी। अशोक का बैराट से प्राप्त शिलालेख, ठीक है, शिलालेख क्या होता है ये हमने लास्ट वीडियो में देखा था। शिला यानी कि शिल यानी कि पत्थर और लेख यानी लिखना, तो पत्थरों पर ये लिखा गया है। बैराट जयपुर जिले में स्थित बैराट कस्बा हर युग में सभ्यता संस्कृति का प्रमुख केंद्र रहा है। इसकी बीजक की पहाड़ी भीम डूंगरी पुरातत्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो बीजक की पहाड़ी और भीम की डूंगरी कहाँ है? बैराट में। महाभारत में इसका उल्लेख मत्स्य जनपद की राजधानी विराट नगर के रूप में हुआ, जहां पांडवों ने अपने अज्ञातवास के अंतिम दिन व्यतीत किए थे, ठीक है। आप किसी भी कोचिंग से आप कर लें, किसी भी कोचिंग से आप ये चीजें जो हैं वो पढ़ लें, लेकिन यहाँ जब बिल्कुल स्टोरी टाइप में आप पढ़ते हैं तो ये चीजें आपको ऐसे ही याद हो जाती हैं, ठीक है। तो आप देखिएगा कि आप लोग यहाँ पर इस चैप्टर तक पहुंच चुके हैं और अभी तक आपने बहुत सारी चीजें याद भी कर ली हैं।
मौर्य काल में भी यह प्रमुख केंद्र था। यहाँ अशोक के दो स्तंभ लेख, भाब्रू और बैराट शिलालेख एवं बौद्ध मठ के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ एक कमरे में 36 चांदी की मुद्राएँ मिली हैं, जिनमें आठ पंचमार्क और 28 भारतीय यूनानी शासकों की है। खुदाई में स्वास्तिक तथा त्रिरत्न चक्र के चिन्ह युक्त अलंकृत घड़े, दीपक, नाचता हुआ पक्षी, पत्थर की संदूकें, लोहे की कीलें और हाथ से बना हुआ वस्त्र भी मिला है। तो यही चीज एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। तो आपको इन बुक से ही ये चीजें याद कर लेनी है। पूछा जाएगा कि 36 चांदी की मुद्राएँ कहाँ से मिली हैं? बैराट सभ्यता से मिली हैं। या पूछा जाएगा कि हाथ से बना हुआ वस्त्र कहाँ मिला है? तो अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि हाथ से बुना हुआ वस्त्र जो है वह हमें कहाँ से मिलता है? देखिए बालाथल सभ्यता से, ठीक है। और इसके अलावा बालाथल सभ्यता के अलावा बैराट सभ्यता से भी हमें हाथ से बुना हुआ वस्त्र मिलता है। तो कितनी इंपॉर्टेंट जो है लाइन इस पैराग्राफ में दी हुई है, ये चीजें आपको बहुत अच्छे से याद रहनी चाहिए। उपयुक्त स्थलों के अतिरिक्त राजस्थान में भीलवाड़ा जिले के बागोर, ओछियाना, जयपुर जिले में स्थित सांबर, जोधपुरा, टोंक जिले में स्थित नगर, रेण, चित्तौड़ में नगरी, भरतपुर में नोह, जालौर में भीनमाल, राजसमंद में पचमता, गिलुंड आदि स्थल पाषाण, ताम्र पाषाण और ताम्र लोह काल की संस्कृति को प्रकट करते हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए पत्थरों के चीजें भी मिली हैं, तांबे की भी मिली हैं और लोहे की भी मिली हैं। और ये चीजें आपको याद रखनी है बहुत अच्छे से कि बागोर सभ्यता किस जिले में है, भीलवाड़ा जिले में, ठीक है, सांबर जयपुर जिले में, और रेण जो है वो टोंक जिले में, भरतपुर में नोह सभ्यता है, भीनमाल सभ्यता जालोर में। तो ये क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछा भी गया है। तो ये देखिए क्या है, बैराठ बौद्ध मठ के अवशेष, ठीक है। तो यहाँ पर बौद्ध मठ के अवशेष मिले हैं किसमें, बैराठ सभ्यता में। <clears throat> तो आपका चैप्टर जो है वो होता है complete. आज थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, चैप्टर हमने complete कर लिया है। शब्दावली में देखिए उत्खनन का अर्थ क्या है, खुदाई। मृद भांड का क्या है, मिट्टी के बर्तन। पाषाण यानी पत्थर, और ताम्र का मतलब है तांबा, ठीक है। चलिए अभ्यास प्रश्न देखिए, निम्न में से किस जिले में कालीबंगा स्थित है? जालोर, हनुमानगढ़, सीकर या उदयपुर? तो हमें पता है हनुमानगढ़ जिला। अशोक का भाब्रू शिलालेख निम्न में से कहाँ से प्राप्त हुआ है? बैराठ, गणेश्वर, आहड़ और बालाथल। चैप्टर इतने अच्छे से पढ़ने के बाद सभी को पता है अशोक का भाब्रू शिलालेख कहाँ से, बैराठ सभ्यता से।
सीकर जिले में नीम का थाना तहसील में डैश से एक विशिष्ट संस्कृति के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो कौन सी संस्कृति हमें मिली? गणेश्वर सभ्यता मिली। आहड़ बस्ती प्राचीन काल में डैश नगरी के नाम से जानी जाती थी। तो इसका आंसर आपको देना है कि यहाँ पर क्या आएगा, आहड़ बस्ती प्राचीन काल में किस नगरी के रूप में जानी जाती थी। ठीक है, हमने बहुत अच्छे से इसको पढ़ा है। राजस्थान में किन्हीं दो ताम्र पाषाण कालीन स्थलों के नाम बताइए। तो दो तीन बार तो मैंने ही आपको बताया, कालीबंगा, गणेश्वर, आहड़, ये ताम्र सभ्यता के अवशेष मिले हैं यहाँ पर। ठीक है, बालाथल सभ्यता के अवशेष किस जिले से प्राप्त हुए हैं? तो बालाथल सभ्यता जो है वह कहाँ की है? उदयपुर जिले की बल्लभनगर तहसील की। ठीक है, आहड़ सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो आहड़ आयड़ या बेड़च नदी के किनारे विकसित हुई। तो चैप्टर पढ़ने के बाद जब ये क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं तो आपका भी कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बढ़ता होगा कि हाँ हमने इतना सारा पढ़ा और हमें इसके आंसर तो अभी ही आ गए। तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.